दोस्तों, आज जो वीडियो आपके सामने पेश है, ये Sarojini Naidu की लिखी हुई poem if you call me के ऊपर है और इसमें इस पोएम की जो एक्सप्लेनेशन है, जो मैसेज ये देती है, उसके ऊपर बात करेंगे। ये पोएम एक लव सॉन्ग की तरह है। इसमें एक जो प्रेमिका है, वो कहती है कि अगर मेरा प्रेमी, मेरा लवर मुझे कॉल करता है या मुझे बुलाता है तो चाहे कुछ भी हो, चाहे मेरी हालत जैसी भी हो, चाहे कैसी भी मजबूरी आन पड़ी हो, मैं जल्दी से जल्दी उसके पास पहुँचने की कोशिश करूँगी। और मेरे पास इसके अलावा कोई दूसरा alternative नहीं है। मैंने जैसे भी वहाँ पहुँचना है if my lover calls for me तो बेसिकली ये जो है इसका सेंटर पॉइंट है। लेकिन इसको एक्सप्लेन करते समय ज़्यादातर ये देखा गया है कि ये एक डेडिकेशन दिखाती है कि कैसे एक जो लवर है वो इतनी डेडिकेटेड है कि वो कहती है जैसे ही मेरा लवर मुझे बुलाएगा या आवाज़ देगा तो नो मैटर what मेरी कंडीशन जैसी भी हो, मेरी मेरी फ़िज़िकल कंडीशन या मेरी मेंटल कंडीशन मेरी कैपेसिटी जैसी भी हो, मैं जा सकती हूँ या नहीं जा सकती हूँ, इन बातों का कोई मतलब नहीं है क्योंकि मुझे जैसे भी वहाँ पर पहुँचना होगा और मैं जल्दी से जल्दी वहाँ पहुँचने की कोशिश करूँगी। तो अगर आप इस पोएम को थोड़ा ध्यान से देखें तो इसमें कई ऐसी चीज़ें हैं जो कि नेगेटिवली डेडिकेशन को दिखाती हैं। और अगर आप इसका कॉन्टेक्स्ट देखें तो ये पोएम कुछ सत्तर साल पुरानी है। और सत्तर साल पहले जो सोसाइटी थी, वो काफ़ी मेल डोमिनेंट सोसाइटी थी। और अगर आज के कॉन्टेक्स्ट में बात करें तो इंडिया आज भी मेल डोमिनेंट सोसाइटी है। तो आज अगर ये हालत है तो सेवेंटी ईयर्स अगो या उससे भी थोड़ा पहले कंडीशन क्या होती होगी अगर मेल और फीमेल में एक लव रिलेशनशिप है तो उसमें किसका पलड़ा भारी होता होगा, ये आप आसानी से अंदाज़ा लगा सकते हैं। तो इस पोएम में भी कई ऐसी नेगेटिवली चीज़ों को दिखाया गया है या ऐसे वर्ड्स हैं जो दिखाते हैं कि ये जो डेडिकेशन है ये वन साइडेड है। तो चलिए इसे आगे देखते हैं धीरे धीरे कि एनालिसिस या एक्सप्लेनेशन क्या हो सकती है। तो पहली लाइन ये है कि if you call me I will come swifter O my love अगर तुम मुझे बुलाते हो तो यहाँ जो लवर है वो कहती है कि अगर मेरा लवर मुझे बुलाता है तो मैं बहुत तेज़ी से, जल्दी से जल्दी उसके पास जाने की कोशिश करूँगी या पहुँच जाऊँगी। Than a trembling forest deer Or a panting dove than a trembling forest deer. अब देखिए जंगल में क्या होता है, अगर एक हिरन को कोई शिकार करने के लिए उसके पीछे दौड़ता है तो हिरन भागता है, वो कांप रहा होता है, डर भी होता है, उसे अपनी जान भी बचानी होती है, लेकिन वो पूरी डेडिकेशन के साथ भाग रहा होता है, उसके आगे और कोई रास्ता नहीं होता। इसी तरह एक पेंटिंग डव, मतलब एक हाफता हुआ जो कबूतर है या फाख्ता है, उसके पीछे अगर कोई चील या बाज लगता है तो वो भी पूरी जान लगा देता है, उसके पास भी अपनी जान बचाने के सिवा और कोई रास्ता नहीं होता, और कोई विकल्प नहीं होता। तो इसी तरह की कुछ कंपैरिजन ये लवर भी कर रही है कि अगर तुम मुझे बुलाओगे तो मेरे पास तुम्हारे पास आने के अलावा और कोई alternative नहीं होगा। मैं कांप रही होंगी, मैं हाँफ रही होंगी, तो भी मैं तुम्हारे पास आऊंगी, क्योंकि वहां पर कोई दूसरा alternative है ही नहीं कि मैं नहीं आ सकती या मैं फिजिकली मेरे पास आने का साधन नहीं है या पॉसिबल नहीं है। ये सब बात की बातें हैं, क्योंकि जिस तरह एक हिरन के पास दौड़ने के अलावा कोई चारा नहीं होता इन कंडीशन में, जिस तरह एक फाख्ता के पास हाफ हाफ के उड़ने के अलावा कोई चारा नहीं होता, इसी तरह मेरे पास भी और कोई चारा नहीं होगा। Swifter than a snake that flies to the charmer's thrall. अब देखिए यहां पे फिर अपना कंपैरिजन जो लवर है एक स्नेक के साथ कर रहा है कि जैसे एक सांप होता है, जो एक सपेरा है वो सांप को अपने काबू में रखता है। थ्रोल का मतलब है अपने बस में रखना, या एक किस्म से कहा जाए तो एक गुलाम की तरह रखना। तो जैसे एक सपेरा एक सांप को अपनी गुलामी में रखता है और उस सांप के पास उस गुलामी में जाने के सिवाय और कोई रास्ता नहीं होता, तो उसी तरह लवर कह रही है मेरे पास भी कुछ इसी तरह की कंडीशन है, या मेरी जो सिचुएशन है वो भी इस तरह की है कि अगर तुम एक सपेरे हो तो मैं वो सांप हूं जो तुम्हारे बस में है, मेरे ऊपर मेरा अपना बस नहीं है। तो जैसे ही तुम बुलाओगे तो regardless whether I want to go और whether I don't want to go, मुझे तुम्हारे पास आना ही होगा। If you call me I will come fearless what befall, कि अगर तुम मुझे बुलाओगे तो मुझे और कोई डर नहीं होगा, मुझे बस सिर्फ ये धुन होगी कि मैं तुम्हारे पास आ सकूं, चाहे कितनी भी मुसीबतें आन पड़े। If you call me I will come swifter than desire. अगर तुम मुझे बुलाते हो तो जैसे मन में एक इच्छा आ जाती है बिना सोचे समझे बहुत जल्दी, और ये इच्छाएं बदलती रहती हैं, इसी तरह जैसी तुम बुलाओगे उस इच्छा की तरह जो यकायक हमारे दिल में या मन में आ जाती है, मैं तुम्हारे पास आ पहुंचूंगी। Swifter than lightning's feet shod with plumes of fire.
और ये जो मेरी आने की स्पीड होगी, ये ऐसी होगी जैसे बिजली मेरे कदमों में भर गई हो, पैरों में भर गई हो। और मेरे पैरों में शॉर्ट मतलब जो जूते हैं, उनसे जो आग निकलेगी वो ऐसा होगा जैसे कि प्लूम्स, जो गुबार होता है, जैसे आपने देखा होगा घोड़ा जब दौड़ता है तो एक गुबार सा निकलता है। उसी तरह कुछ मेरी भी स्पीड ऐसी होगी कि जैसे भी होगा मैं तुम्हारे पास आने की कोशिश करूंगी। Life's dark tides may roll between or death's deep chasm divide. अब भले ही तुम्हारे पास आने के लिए बीच में मुसीबतों का पहाड़ हो, लहरें हो काली जिंदगी की। अब ये लहरें सोसाइटी की बातें हो सकती हैं कि आपको ये करना है, आपको ये नहीं करना है, आप इस तबके से हो, आप उस तबके से हो, आपको इससे नहीं मिलना, आपको उससे नहीं मिलना। तो जैसे ये चीज़ें हैं। और या जो डेथ की कैज़म, जो खाई है मौत की, अगर वो भी मेरे बीच में आ जाती है तो भी मेरे पास उसे नांग के जाने के सिवाय और कोई चारा नहीं होगा, क्योंकि मुझे तुम्हारे पास आना ही आना है, क्योंकि इसके अलावा मेरे पास और कोई alternative नहीं है। If you call me I will come, fearless what betide. और अगर तुम मुझे बुलाते हो तो मेरे अंदर और किसी भी चीज़ के लिए कोई डर नहीं होगा। बस ये बात मुझे ध्यान में रखनी है कि तुमने मुझे बुलाया और मुझे जाना है। तो देख सकते हैं आपकी कैसे डेडिकेशन है, लव है, लेकिन इसका जो पलड़ा है वो दूसरी तरफ भारी है। तो दोस्तों, मैंने इसे थोड़ा जो मुझे दिखा, जो वर्डिंग्स मुझे दिखी, मैंने उस तरह से आपको बताने की कोशिश की है। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं आपसे दूसरे वीडियो में, तो तब तक के लिए गुड बाय।